हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu.com में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आई हूँ और उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो भी पहले की वीडियो की तरह पसंद आएगा। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ और सोशल मीडिया पर। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
आज हम बनाने जा रहे हैं bedmi masala पूड़ी, जिसे सिर्फ मसाला पूड़ी भी बोला जाता है, bedmi puri भी बोला जाता है, urad dal puri भी बोला जाता है। ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है और दिल्ली में तो बहुत ज़्यादा फेमस है, लोग नाश्ते में खाते हैं। आपको हर हलवाई की दुकान पे ये bedmi puri मिल जाएगी सुबह सुबह नाश्ते के टाइम, तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है दो कप गेहूँ का आटा, वन टेबलस्पून यहाँ पर मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर लिया है, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैंने हींग ली है। हींग पेट के लिए बहुत अच्छी होती है और इससे टेस्ट भी अच्छा आता है। वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, और यहाँ पे मैंने 50 ग्राम उड़द की दाल बिना छिलके वाली भिगो कर रखी थी करीब एक घंटे के लिए, और ये फूल गई है, इसे हमें पीसना है। वन टेबलस्पून यहाँ पर मैंने लिया है सौंफ का पाउडर, सौंफ को मैंने मिक्सी में पीस लिया था। वन टेबलस्पून हमें अदरक लहसुन का पेस्ट चाहिए, ये भी मैंने घर पे बनाया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो दाल है इसे हम पीस लेंगे मिक्सी में। इसे बिना पानी डाले पीसना है, आपको मोटा-मोटा पीसना है। और मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लिया है जिसमें मैं पूड़ी को फ्राई करूँगी, और थोड़ा सा ऑयल हमें आटे में डालना है। सबसे पहले हम आटा गूंद लेते हैं। आटे में हम ऐड कर रहे हैं अदरक लहसुन का पेस्ट, हींग, लाल मिर्च, सौंफ का पाउडर, धनिया पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, और इसमें हम ये पिसी हुई दाल ऐड कर देंगे जिसे मैंने मोटा-मोटा पीसा था, इसे बारीक नहीं पीसना है।
मैंने दाल को बिल्कुल दरदरा पीसा है और बिना पानी के। अब इसमें हम तेल ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं ऑलिव ऑयल ऐड कर रही हूँ चार चम्मच। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप चाहे तो इस पर सूजी ऐड कर सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा क्रिस्पी पूड़ियाँ चाहते हैं, जैसे बाज़ार की होती है। पर मेरे घर में बहुत ज़्यादा क्रिस्पी पूड़ी पसंद नहीं करते हैं तो इसलिए मैं यहाँ सूजी नहीं ऐड कर रही हूँ। अगर आप पसंद करते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं, दो बड़े चम्मच सूजी ऐड कर दीजिएगा और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एक टाइट डो तैयार करेंगे। जैसे पूड़ी के लिए हम आटा तैयार करते हैं, सख्त आटा, उस तरह से हमें तैयार करना है। तो यहाँ पे मैंने ये सख्त आटा बिल्कुल तैयार कर लिया है। तो एकदम टाइट आटा होना चाहिए, सॉफ्ट रहेगा तो जो पूड़ियाँ हैं वो मुलायम हो जाएंगी। तो इस तरीके से बिल्कुल टाइट आटा मैंने गूंद लिया है और इसे मैं ढक कर रख दूँगी करीब 20 मिनट के लिए, ताकि ये सेट हो जाए। तो 20 मिनट के लिए हम इसे ढककर छोड़ देते हैं। तो 20 मिनट हो चुके हैं, हम खोल कर देख लेते हैं। तो जो आटा है वो बिल्कुल सेट हो चुका है। अब हम पूड़ियाँ बनाना स्टार्ट करेंगे। गैस पे हम ऑयल गर्म होने के लिए रख देंगे जब तक हम पूड़ियाँ बेल रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके पेड़े तैयार करेंगे। तो जितनी बड़ी हम पूड़ियाँ बनाते हैं उससे थोड़े से बड़े पेड़े बनाने हैं, क्योंकि जो bedmi puri होती है वो थोड़ी सी मोटी होती है, एकदम बारीक नहीं बनाएंगे। तो इस तरह से हम पेड़े तोड़ लेंगे। आप चाहे तो छोटी बड़ी जैसे साइज़ की पूड़ियाँ बनाना चाहते हैं उस साइज़ की बना लें। तो यहाँ पे इस तरीके से हम ये पेड़े तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने ये पेड़े तैयार कर लिए हैं। अब मैं इसे आपको बेल कर दिखाती हूँ। तो हम क्या करेंगे, इसमें हल्का सा ऑयल लगाएंगे और फिर इसे बेलेंगे। तो आपको इसमें सूखा आटा बिल्कुल नहीं लगाना है। मैंने इसमें ऑयल लगाया है और इसे मैं इस तरीके से बेल लूँगी और बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, थोड़ा सा मोटा ही रखना है। तो ये देखिए, जितने बड़े साइज़ की आप पूड़ी बनाना चाहते हैं उस साइज़ की बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इतनी बड़ी बना रही हूँ, जितनी की मार्केट में मिलती है उसी साइज़ की बना रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने पूड़ी बेल ली है और इसे मैंने बहुत पतला नहीं रखा है, हल्का सा मोटा रखा है। तो इस तरह से हम एक और पूड़ी तैयार कर लेते हैं।
और आपको बिल्कुल भी इसमें सूखा आटा वगैरह नहीं लगाना है, नहीं तो आपकी पूड़ी काली पड़ जाएगी। हमेशा जब भी आप पूड़ी बेलें तो उसमें ऑयल लगाएं, जिससे कि बेलना बहुत आसान हो जाता है। तो ये मैंने दूसरी पूड़ी भी तैयार कर ली। इस तरह से हम सारी पूड़ियाँ तैयार कर लेंगे। और ध्यान रहे बिल्कुल पतला मत करिएगा, थोड़ा सा मोटा ही रखना है। तो ये मैंने दूसरी पूड़ी भी तैयार कर ली है। इसी तरह से मैं सारी पूड़ियाँ तैयार कर लूँगी। इसे मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। तो मैंने जो गैस है उस पर ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था और चेक कर लेते हैं ऑयल अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे मैं छोटी सी पूड़ी बनाकर डाल रही हूँ ऑयल चेक करने के लिए। तो ये मैंने पूड़ी डाल दी है और जो ऑयल है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। तो आपका जो तेल है वो बिल्कुल तेज़ गर्म होना चाहिए। उसके बाद क्योंकि हमें गैस धीमी करनी है, तो ये देखिए पूड़ी जो थी वो अच्छे से फूल गई है और इसका कलर भी गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब हम बाकी की पूड़ियाँ फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं पूड़ी डाल रही हूँ और गैस को हम लो और मीडियम के बीच में कर देंगे। हमें हाई पे पूड़ियाँ नहीं फ्राई करनी है। हाई पे करने से क्या होगा, ये सॉफ्ट हो जाएंगी और हमें सॉफ्ट पूड़ियाँ नहीं चाहिए, हमें चाहिए क्रिस्पी पूड़ियाँ। तो इसलिए हम गैस को लो और मीडियम के बीच में कर देंगे और इसे फ्राई करेंगे। तो इससे क्या होगा कि ये क्रिस्पी बनेंगी और बहुत अच्छा कलर आएगा इसका। तो ये देखिए पूड़ी कितने अच्छे से फूल रही है और काफ़ी अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर भी आ गया है। इसी तरह से हम बाकी की पूड़ियाँ भी फ्राई कर लेंगे और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये पूड़ियाँ फूल रही हैं। तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इन्हें बनाते टाइम। और जैसे कि मैंने बताया, अगर आप बहुत ज़्यादा क्रिस्पी पूड़ियाँ खाते हैं, आपको अच्छी लगती हैं, तो आप इसमें सूजी ऐड कर सकते हैं थोड़ी सी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कितनी अच्छी पूड़ियाँ फूल रही हैं, बहुत बढ़िया पूड़ियाँ बनती हैं। तो आप इसे आलू की सब्ज़ी के साथ ट्राई कर सकते हैं। दिल्ली में तो इसे आलू की सब्ज़ी के साथ खाया जाता है। यहाँ पर हल हलवाई की दुकान पे आपको सुबह के टाइम bedmi puri और आलू की सब्ज़ी मिल जाएगी। अगर आलू की सब्ज़ी की रेसिपी आप देखना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँ डाल दूँगी, आप देख सकते हैं। ऑलरेडी मैंने अपलोड की हुई है वीडियो, पर आज मैं इसे आलू की सब्ज़ी के साथ नहीं सर्व करूँगी। आज मैंने बनाए हुए हैं छोले, तो मैं इसे छोले के साथ सर्व करने वाली हूँ। तो आप देख सकते हैं एक भी पूड़ी ऐसी नहीं है जो ना फूली हो। बहुत अच्छी पूड़ियाँ बनती हैं और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती हैं। और गैस मैंने लो और मीडियम के बीच में रखी हुई है, इसलिए आपको भी ऐसा ही करना है। अगर हाई पे करेंगे तो पूड़ियाँ बहुत जल्दी गोल्डन ब्राउन हो जाएंगी और बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं बनेंगी।
तो इन्हें थोड़ा सा टाइम लगता है फ्राई होने में, पर ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनती है। और इसमें जो हमने मसाले ऐड किए हैं उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है इन पूड़ियों में। तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं नाश्ते में, लंच में, डिनर में, जिस टाइम भी आप खाना चाहें आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छी पूड़ियाँ फूली फूली और क्रिस्पी पूड़ियाँ तैयार हो गई हैं। तो मैं आपके आपको इसकी क्रिस्पनेस दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी ज़्यादा ये क्रिस्पी बनी है पूड़ी। तो बहुत ही बढ़िया बनती है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे लिखकर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो अब मैं इसे करने वाली हूँ सर्व। तो मैंने इसे कर लिया है छोले के साथ सर्व। तो मैंने आज आलू की सब्ज़ी नहीं बनाई थी, मैंने बनाए थे छोले। तो मैंने छोले के साथ इसे सर्व कर दिया है। छोले के साथ भी पूड़ी बहुत अच्छी लगती है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप मुझे लिखकर बताइएगा कि आपकी जो पूड़ी है, आपकी जो रेसिपी है वो कैसी बनी। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ और सोशल मीडिया पर। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Till then good bye.